हेलो फ्रेंड्स कुकिंग वित हर्पित में आपका स्वागत है मेरे चैनल पर पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को जुरूर प्रेस करें कि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आ सके तीखा चटपटा ऐसा मजेदार अचार जो आप त्यार करेंग सूखा होना बहुत जुरूरी है ऐसी डाक कलर की हरी मिर्च लेनी है जो चार लंबा चले यह हरी मिर्च काफी तीखी होती है तो इसके लिए मैंने थोड़ी सी मोटी मिर्च भी डालिया है जिससे इसका टेस्ट बैलन्स हो जाएगा मिर्च के डंठल को जुरूर काट दिना के लिए बहुत कम डाले दो चमच बिजीरा दो चमच राई डालकर इन दोनों को पीस लेते हैं मिर्च यह चार लंबा चले तो इसमें नमक जादा ढलता है तो मैंने 2 बड़ी डालकर अच्छे से मिक्स करेंग अगर सारी मिर्ची को एक बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे औ उपर से डालेंगे दो निम्बू का रस डाल कर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें कोई तेल है ना दूप दिकाना की छंजट नहीं है मिंटों में बनने वाला ये अचार है बहुत ही टेस्टी चटपटा ये बनता है और ये कभी खराब नहीं होगा बस एकी बात का ध्यान रखे कि जब भी आप अचार डालें तो जार सूखा साफ होना चाहिए और जब अचार नकालें तो चमच भी सूखा होना चाहिए और अचार में कभी भी आप चमच ना रखे चमच रखने से भी अचार खराब हो सकता है देखिए मिंटों में यह चार हमारा तयार है बहुत कम मसाले डाले है ना तेल डाला ना धूप में दिखाना मिंटों में बन कर यह चार तयार है रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेर, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें